कि आपने इतने सारे क्रोर इस पे खर्च की है लेकिन इंप्लॉइमेंट तो नहीं हुआ तो गवर्मेंट्स डरते हैं ऐसे और एवैल्यूएशन नहीं करना चाहते हैं आज मेरे साथ हैं RBI के एक्स गवर्नर रगुराम राजन राजन साथ आज तक तो लोगों ने आपको गवर्नर की भूमिका में देखा है लेकिन आज के बाद से लोग आपको एक नई भूमिका में देखेंगे आप एक आथर की भूमिका में आ रहे हैं आपकी एक किताब आ रही है क्या नाम है साथ किताब का किताब का नाम Breaking the Mold है लेकिन गावनिर्शिप छोड़के मैंने दो और किताब लिखे हैं एक I Do What I Do और उसके बाद Third Pillar ये तीसरी किताब है और इसमें हम एक नए पत के बारे में लिखते हैं कि भारत को किस पत पे जाना है और हम ये कहते हैं कि उस पत पे अगर जाएंगे तो विक्सित देश बन सकते हैं लेकिन उसके लिए काफी मेहनत करना पड़ेगा काफी होमवर्क करना पड़ेगा क्योंकि उस पत काफी कठिन है हम पहला देश होंगे चो उस पत पे गए हैं और उसके लिए एजुकेशन को मस्बूत करना है, हेल्थ केर को मस्बूत करना है, हमें अपने कमजोरियां को देखके उनको ठीक करना है, जैसे एक बहुत बड़ी कमजोरी आजकल है, कि हमारे बच्चे उनका न्यूट्रिशन अच्छा नहीं है, तो कूपोर्शन काफी फैला हुआ है, 35% बच्चे कूपोर्शन से, उनको ये कूपोर्शन की प्रॉब्लम है, उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि दिमांग कम हो जाती है, कमजोर हो जाती है, और अगर हम विक्सित देश बनना चाहते हैं, तो ये जो बच्चे आज, जो 35% बच्चे, उनका ये प्र 35% workforce होंगे और अगर 35% workforce एक विक्सित देश में उनका दिमाग ठीक से नहीं चलता क्योंकि उन्होंने उनका nutrition कम हुआ था जब वो बच्चे थे तो हम कैसा विक्सित देश बन सकते हैं Mission Mode में कूपोर्शन को टैकल करना है यह अगर आप सबसाहरन आफरिका में देखते हैं कई देश उनका कूपोर्शन हम से कम है लेकिन हमारा कूपोर्शन यह तो शर्म की बात है कि 35% है और एक और चीज़ यह है कि अगर हम देखते हैं अभी 80 क्रोर शक्स इस देश में उनको मिल रहा है क्यों हम 7% पे जा रहे हैं उनको क्यों क्यों देना पड़ता है अब देना पड़ता है इसलिए कि उनके पास नौकरी नहीं है उनके पास रोजगारी नहीं है तो हम रोजगारी कैसे पैता करेंगे सब के लिए अच्छे रोजगार हर घर में एक अच्छी नौकर अग्भोग देखते हैं हमारे देश में उसका गति कम हो रहा है क्योंकि ये सब जो लोग है वो उनके पास पैसे नहीं है उनका कंसामशन गिर रहा है तो ये सब देखे हमें रिफॉर्म्स करना है हम बस यह नहीं कहसे कर सकते हैं कि हमारा उत्पादन की गति बहुत बढ़ रह ठीक हैं कोई प्रोब्लम नहीं है प्रोब्लम है क्योंकि काफी लोग इस गती पे नहीं चल रहे हैं скаж it हूँरे पीछे चूट रहें большit आ विकासिशीन की बात कर रहें भारत रहे कि हम बात तो कर रहे हैं बड़ी आसानी के साथ में कि हम विश्व की पाँच भी बड़ी अर्थ विवस्ता हैं लेकिन सच ये भी है कि 80 करोड लोग आज भी सरकार अगर उनको खाने का भी विवस्ता सरकार को करनी पड़ रही है तो कहीं ना कहीं इस्तिती में कुछ सवालिया निशान हैं हम कहा हैं विक्सित भारत और विकारशिन भारत की रेश में हम कहां खड़े हैं हम यह कह रहे हैं कि दोनों चीज सच्छे हैं एक तो हम धुनिया में पांच्वी एकॉनमी हैं वह तो सही बात है लेकिन यह भी सही बात है कि 80 क्रोर लोग गवर्मन्ट उनको खाने प्याशने हा हां तो मेरे क्याल में हमें यह मानना है कि कई लोग तो अभी विक्सित हैं जो 55 क्रोड लोग इस देश में आजकर विक्सित हैं आप दो भारत की बात करते हो एक बारत के अंदर दो भारत की आपने बात करते हैं एक तो विक्सित बारत जो पांच करोड के इससे को देख रह हैं तो हम उनको वहां से वहां पे कैसे पुछाए एक हिस्सा तो हो गया विक्सित मारत का जिसमें पांच करोड़ा गया गए और दूसरा हिस्सा जो है उसको क्या चाहिए एक तो जो हिस्सा है वह यसी क्रोड लोग जिन को गवर्मन्ट से फूट ग्रेंज मिल रहे हैं और बीच में मद्यवर्ग है जो बनना चाहती है विक्सित पर वो जा तो नीचे की तरफ रहा है सर अभी नीचे की तरफ जा रहा है क्योंकि नौक्रिया नहीं है अगर आप देखेंगे इस देश में सबसे बड़ी प्रॉब्ल हैं वो कहते हैं कि हां मेरे पास नौक्रिया है अगर औरत घर में काम करती है वो कहते हैं मेरे पास नौक्रिया है अगर वो जिस दुकान में पांच लोग एक जने का काम कर रहे हैं तो अगर वो वो सब पांच लोगों को के पास काम है अच्छा नौक्री नहीं है उसमें कम आमदनी मिलता है तो हम उसको कैसे बढ़ाएं तो इसलिए हम कहरें इस किताब में कि वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और पूरे देश में हमें ये रेकंगनाईज करना है कि इस प्रॉब्लम को टैकल करना है इसको सॉल्व करना है काफी चीजिंग करने पड़ेंगे एक तो वो इंडस्ट्री जो है उनको बताना है कि आपको वर्कॉस चाहते हैं लेकिन आप यह कहते हैं कि इनके पास स्किल्स नहीं है तो इनका स्किल्स कैसे बढ़ाएं तो आपको ट्रेनिंग देना स्किल्स के लिए तो पिछले 10 साल से सरकार करूर उरूपे खर्च कर भी तो हमें देखना है कि इतना पैसा खर्च किया तो कहां पे काम क्या है कहां पे उसका आउटकम क्या है और इसलिए हमें ऐसा सरकार चाहिए जो आउटकम देखना चाहती है लेकिन कभी-कभी सरकार नहीं है and you know to have that criticism कि आपने इतने सारे क्रोर इस पे खर्च कि है लेकिन employment तो नहीं हुआ तो governments डरते हैं ऐसे और evaluation नहीं करना चाहते हैं सवाल यह आता है कि आप economic reforms की बात करके देश में लोगों की जो भावना हैं उनको भी तो पीछे नहीं चोड़ सकते जैसे लोग कहते हैं कि राम मंदिर से अब hospital थोड़ी बनेंगे राम मंदिर से अब नोक्रिया थोड़ी आएंगी लेकिन राम मंदिर भी तो आवशक्ता थी कही ना कहीं तो उनको separate करना है ना तो हमें वो आत्में विश्वास चाहिए राम मंदिर उसमें एक component है और कुछ हो सकता है यह जो divisive majoritarianism पे है उसके बदले में secularism है भातवता है fraternity that is one side दूसरे side पे अर्थव्यवस्ता है तो हाँ आप खुश हो सकते हैं क्योंकि राम मंदिर बन गया लेकिन क्या आप खुश हैं कि आपके नौकरे के साथ खुश हैं क्या आप खुश हैं कि आमदनी काफी है तो ये भी चाहिए ना तो दूनों science पे काम करना चाहिए आप इंडिया की hero रहे हो और आज भी हो अब सवाल ये है कि ये hero सरकार से अगर मुलाकात की बात आती है सरकार बात करती है सरकार reforms चाहती है और सरकार अगर कहती है कि आईये मिलकर देश को आगे बढ़ाते हैं उस इस्तिती में आप का हूँ मैं सब के साथ बात करता हूँ जो मेरे साथ बात करना चाहते हैं उनके साथ बात करता हूँ लेकिन कई लोग बात करना चाहते हैं कई लोग बात करना चाहते हैं कई लोग पैदल चलते चलते भी बा आराश्रमें, मैं सबसे मिलता हूं और बात करता हूं सबसे, क्योंकि सब के पास कोई आइडिया है कि इस तरीके से जाना है, इस तरीके से ने जाना है, वो मेर से पूछते हैं कि हमें किस तरास्ते पे जाना है, तो मैं सबसे बात करता हूं, अगर गवर्मेंट से लोग में चल रहा है कि मेरे क्यान में सफलता भी है मुश्किल मुश्किलता भी है I mean successes and downsides दोनों को देखना चाहिए सिर्फ हम यह सिर्फ नहीं कह सकते हैं कि हम सफल देश हैं हम विक्सत बनने वाले हैं हम पांच ट्रिलियन economy पंदरा ट्रिलियन एक इंडस्ट्रियस ने का 35 ट्रिलियन economy बनेंगे यह सब कह सकते हैं हमें यह भी देखना है कि 35% को portion क्यों है दोनों को लेना है और दोनों को solve करना है यह नहीं कि हमें सिर्फ downside हमें मुश्किलता को सिर्फ नहीं देखना चाहिए लेकिन सफलता को भी सिर्फ नहीं देखना चाहिए दोनों को देखना चाहिए एक विजिन में तो यह आप सुन रहे थे RBI के एक्स गोवर्नर रगुराम राजन को जिन्होंने का कि राम मंदिर भी होना चाहिए तो देश में दूसरी तरफ भी हमको नज़र डालनी चाहिए अब रगुराम राजन अगर कुछ कहें और उसके बाद में मैं टिपने करूं तो वो उच्छ तर नहीं रहेगा इसलिए रगुराम राजन को आपने सुना आशीश कुल्स्वरेस्ट अमर उजाला के लिए जैपुस अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फे